तो फिर मैंने इसे कहा चलिए मैं इलहावाद मुद्ध को दिखा लाई क्योंकि मेरी जो है दो साल पहले ही मुझे मेरी सास जो है गिर गई थी तो मेरे गुठने में काफी मतलब उस समय दर्द महसूस हुआ था क्योंकि मैं काफी उस समय काम हो जा रहा था घर में जाड़ों भुचा लग्वोंन कि खाना बनाना तो मेरी यह दाहिने गुठने में जो है अचानक से क्योंकि घंटों खड़े रह करके खाना बनाते थी तो यह मेरी गुठने में काफी जो पढ़ा बहार पड़ा शरीय हेल्दी होजेने की बज़े से ही शरीय मैं बहुत इसमें गूपने में भार पड़ रहा था तो मेरी गूपने में अचानक सफ़द हुआ था और मैं उस समय गिर भी गई थी तो वो ऑच गया घाए तो गूपना? sometime कि पहले मुझे दरधुआ तो पिर इमे और दर्द दर्द उठता है तो फिर डॉक्टर ने मेडिशिंग वगरे दी थी 15 दिन की दी मैंने खाया और मुझे काफी मतलब उससे रिलीफ हो गया था अराम हो गया था देखे मैं कितना पहनी हूं फिर भी मतलब ठंड इतना ज्यादा असर कर रही है मुझे कि मैं क्या बता तो मुझे काफी आराम था फिर हमारे पापा जो है मुझे तबसे आराम ही था मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं कि फिर पापा मेरे मार्च में उनकी देथ हो गई उसके बास से फिर कोवीड 90 था तो डॉक्टर बैट भी नहीं रहे थे और फिर मैं उनको दिखाई भी नहीं अराम था तो मैं थोड़ा साला परवाही भी कर गई अब फिर फूरी ठंडी वीद गई मुझे कोई दिकत नहीं वाले फिर इधर मुझे अभी दस दिन से काफी ज्यादा दिकत है मैं सुबहे देखे मेरे उनली अभी तो कुछ सही है अभी थोड़ा वह स्वैलिंग कम है क् मैं मेडिशीन स्वैलिंग की खा रही हूं इसलिए थोड़ा सका मैंने यह यह सब पूरे यह हाथ और यह सब पूरे एक दम इस्वैलिंग थे मैं ऐसे मूठी कसके बांध हूना तो बिल्कुल बांध नहीं था उस सुभी सुभी इतने अकड़ जाते हैं कि मैं ऐसे हाथ को सुभी जरा बांध की के वह दोन को इस थरी जी दोनों को खोल लूं बलकुल नहीं खोल पाती और कि दोनुंगे इतनी जख़ग जाते हैं कि मैं जमीन में पर रहकर हैं कि सुछthis अब बहुत जादा दिक्कत है उठने बैठने में जब से जादा फ्रेस हो जाने जाओं तो भी बूज़े बहुत प्राब्लम दे दिया मुझे तो फिर मैं गई भी लाबाद में बीच गई फिर से दिखाने उनको तो डाक्टर को कोविड 90 हो गया तो वो बाहर चला गया था और लेकिन अभी आ गये हैं उस दवा से मैं रिपीट दवा लेके आई जो सबसे पहले मुझे प्राब्लम थी मैंने सुदा चलो मैं यही दवा करके आती हूं तो मैं वो दवा लेकर के आई लेकिन मुझे कोई आराम नहीं हुआ फिर मेरे हस्बेंट बोले चलो तुम्हें एक बैद को दिखाते हैं तो मैं बैद को भी दिखाने गई और क्या है नहीं बच्पन से हो मैं पैर्थिक और वेदिक दवा विल्कल खायता ही तो मिली करके तो आई लेकिन मुझे कोई आराम ने क्युक्कि मुझे अभी इससे में तकलीप जादा है इस देर सो कोई प्राइब्लम नहीं कोई आराम ही नहीं है मुझे दिब भर कुडिया बनाते बीच जाता है बहुत बुष्टा लग रही थी मैं फिर खाना बंद कर द तो कल हम जाएंगे दिखाने और फिर एक पेंट किलर है कुछ थोड़ा हाई पाउर की है फिर इन्होंने कल से मुझे दिया है तो दर्द तो आराम है दर्द नहीं है लेकिन जकड़ान उसी तरह है जिसे पूरा गुफ़ा फुलता नहीं है कि मैं फुल करके पैर उठा करके च फिर से खाली हो फेंट किलर की बहुत ज्यादा दर्द था पूरी रात में इधर सुखर इतना जकड़ता जरा सही जाता कोई चीज उठाने की ना इस तरह से तागत नहीं वड़ती है कि कोई चीज मैं उठा लो इस तरीके से इसे लगता जिसे कोई बली नहीं लग रहा हू सच में बहुत प्राबलम है सबसे बड़ी सुखे सुखे दिकत हो जा रही है मेरे हजबेंट खाना उनको नहीं बना पाती हूं मैं और सच में मुझे बल्कुल से रोना आ जा रहा है कि मैं क्या हो गया मुझे कुछ समझ में नहीं आता कि पता नहीं तो उसके बाद आज किस बनाई हूँ इनके लिए किसी तरह फिर या आगर तो परिसान हो रहे हैं तो मने का नहीं बनाने बयार लेटे भी तो नहीं रहा जाता है और इसमें ठंडी इतनी ज्यादा है ना ठंड के वज़े से मुझे और बच्पन में मुझे ठंड से बहुत ज्यादा अलर्जी थे रहे हैं एक दम से ठीक ठाकती और इधर में पीट काम करने के लिए भी काफी ही मतलब चक्कर में पड़ी पर पता है क्या है यह सब मेरी फूली है उन्हों सरीर में कोई ताकत नहीं कहले प्प्र दैना वो चीछ नहीं है यह शब फूला है पूरा सरीर जो है पिर उसके बाद ये चले गया फिर मैंने किसी तरह हिम्मत करके पूहा बनाई है चाय बनाई अपने बेटे को दिया मैं खाई अभी मैंने दवा खाई है नास्ते वाली जो है और अभी मैं रोटी नहीं बनाई हो कपड़े बरतन जारू पूछा के लिए मैंने लगवा बूंप इस आधा फिर बता देती हो तो कोई वीडियो नहीं बना घृता है तो कोई वीदियो नहीं बना रही है कि मनी नहीं लगता तूब यह ठीक है तो कुछ भी का में मोबाईल अच यूट्यूब बगरा इतने दिन हो गया मुझे इसको चला ए मैं कुछ भी कि नहीं कि ममी का फोन आता है और बाती कुछ नहीं मनीं नहीं करता है सारा देन चुछ बनता बस अपने द्यरतवित में दिमाग रहता है कि क्या बता है और डॉक्टर ने बादी वाली चीज़े खाने के लिए मना कर दिया है एक चावल बैग हैं गोभी मटर और भिंडी जो बादी वाला दही मठ्था तो इधर में नौरात ब्रत भी थी तो दही वही काफी खाई इधर बीच में भी खाई हूं तो इस हो सकता है थंड है ज्यादा तो वही सब और मुक्षान कर रहा हूं लेकिन आम देखें कर डॉक्टर को भी खाएंगी तो जॉक्टर बताएगा क क्या से फिर से कैसे दिख्कत हो गई ठीक है मैं जो कुछ पिछला वीडियो रखा है तो वही आप लोगों को अप्लोड कर दूंगी तो आप लोग देख लीजेगा और आप लोग भी वह करिए कि मैं ठीक हो जाओ ताकि आगे की वीडियो में बना सकू और नहीं तो पता न मैंने पेंकिलर खाया दवा फिर कुछ दर्द छीख हो गया ती धर धर जो भी काम पड़ा था मैं उसको करके फुसत कर दी बलकि यह चिला रहा है थे क्यों कर रही मैंने का नहीं यार अभी दर्द कुछ कम है तो काम कर लेने दो और फैला अच्छा नहीं लगता है सच्वे इस समय बहुत अस्त ब्यस्त है पुरा घर क्या करूं क्या ना करूं कर पर समझने यादा है चलिए ठीक है रखते हैं मैं अपने सास से सुपर रोटी बना देती हूं अभी वह भी खाना नहीं खाये है सुबह वही नास्ता वगरा किये हैं बस और आज बिलकुल धूप नही है ठीक है रखते हैं इस बाए बाए रखते हैं बाए बांव कैसे आप सब लोग अई गूप आप लोग बहुत अच्छे होंगे पर इधर मेरा भी कोई वीडियो नहीं आया क्योंकि मेरे इधर तब यठीक ने चल ले है दजी और बहुत ज्द्जादा परेशान हो गई हॉ पता नहीं कि आप मुझे अचानक से हो गया अभी तो मैं ठीक ठाक थी जो है और इदा दस दिन से रात में एक दिन अचानक से जो है मुझे पूरे पैर में इतना ज़्यादा मेरी को दर्द हुआ और फिर सुवेरी इतनी ज़्यादा मेरी ये गुठने दोनों जकड़ गया है ये उंगली वगारे में बहुत ज़्यादा ये देखे स्वैलिंग अभी तो थोड़ा बहुत सूजन कम हो गई है नहीं इतना ज़्यादा हाथों में स्वैलिंग था दोनों हाथों में बहुत ज़्यादा स्वैलिंग था मैं इस तरीके से बिल्कुल ना तो मैं मूठी बांद पा रही थी ना ये पूरा एकदम खोल पा रही थी फिर बहुत ज़्यादा समझ लीजी मैं क्या बता हूँ मैं इतना रो बिल्कुल जैसे रोने लग रही थी और अाफट्रनून कैसे है था आप अधर्श्य होंगे तो अभी मैं सारा काम करके फुर्सफत हो गई हूं और जैसा कि मैंने आप लोगों क्वार में तो आप लोगों को कैसे लगा कई लोगोंने कमेंट बॉक्स में लिखा कि साड़ी आप लोगों को यह वीडियो में बताते हैं क्योंकि मजह भागा जादा एलरुजियंग। और रात में बिल्कुल जक्रण हो जाती है, सुबह बहुत दिक्कत हो जाती है, लेकिन कोई बात नहीं, जिंदगी है, लाइफ है ना, इतने थोड़े बोड़े, अगर कश्ट को अगर देखते रहेंगे तो फिर कैसे जिंदगी चलेगी है, लाइफ तो ऐसे चलेगी नहीं, और बिताइए, अब देखें खिचडी तक माकर शक्रांती तक तो ये ठंडी पड़ेगी है, और मेरे घर कोई आया है, कौन आया है, मेरा बड़ा बेटा आया है, तो चलिए आपको मिलाओंगी, अभी वो सो रहा है, अराम कर रहा है, क्योंकि छोटा ओला बेटा तो वीडि और ठीक है, रखते हैं अभी, अभी थोड़ा सा अराम करोंगी, क्योंकि अभी में फुरसत हो गई है, मैं जैसा कि रोजी डेड़ दो मुझे बच जाता है, मतलब फुरसत होने में, तो चलिए इनिंग में चाय में मिलते हूं, तब तक के लिए, बाइ-बाइ, गुड आप सारा तयार था, भाजी बनी थी, और जुंडी की रोटी बनी थी, तो ठीक है रहे हैं,